कहानी की शुरुआत जैक से होती है। यह जैक का एक पुनर्जीवन है। जैक हर रोज उठता है और हर सुबह जैक को जगाने के लिए एक किलर आता है। जैक बड़ी आसानी से किलर को काबू कर लेता है, मानो वो आंखें बंद करके भी किलर को हरा सकता हो। अब जैक अपनी शर्ट से किलर को नीचे गिरा देता है। जैक कप में कॉफी डालता है। एक घूंट पीने के बाद जैक गर्म कॉफी को किलर के मुंह पर फेंक देता है। अब जैक अपनी घड़ी देखता है, मानो उसे पहले से ही पता है कि दूसरा कातिल आने वाला है। तभी जैक की विंडो में एक हेलीकॉप्टर आ जाता है। दूसरा कातिल जैक पर मशीन गन से अंधाधुंध गोलियां चला रहा था। जैक एक चाकू लेता है और उसे खिड़की से बाहर फेंकता है, जिससे कातिल मारा जाता है। लेकिन हेलीकॉप्टर अभी भी फायरिंग कर रहा था। जैक बिना किसी डर के बाहर निकलता है और सोफे पर बैठकर अपनी पत्नी की तस्वीर देखने लगता है। अब हेलीकॉप्टर उसके घर में क्रैश हो गया था। जैक अब बालकनी से कूदने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि जल्दी ही हेलीकॉप्टर फटने वाला था। उसी समय नीचे से एक ट्रक जाने वाला है जिस पर जैक लैंड करता है। जैक को नहीं पता उसके साथ क्या हो रहा है, पर उसे पता है कि वो कई महीनों से एक ही दिन जी रहा है। अब जैक की यही जिंदगी थी। वो हर रोज मरता है, कभी इस तरह तो कभी उस तरह, फर्क नहीं पड़ी रहता कि वो किस तरह मरता है। मरने के बाद जैक उठता, हमेशा अपने बिस्तर पर है। हर रोज उसे मारने के लिए वही कातिल आते हैं, जैसे कि ये दो खूबसूरत मां और बेटी। ये दोनों आज जैक को 140वीं बार मारने आई है। अगर जैक अपने कातिलों से बचने में कामयाब हो जाए तो वो एक बार में जाता है, जहां वो खूब पीता है। जैक हर बार खुद को दोपहर तक बचा लेता है, लेकिन कभी भी 1247 को पार नहीं कर पाता। इसलिए जैक यहां हार मान जाता है। सभी किलर्स उसे फिर से मार देते हैं, लेकिन जैक उनमें से किसी को भी नहीं जानता था। अपनी एक जिंदगी में जैक अपनी पत्नी को फोन करता है तो उसे पता चलता है कि उसकी पत्नी की मौत हो चुकी है। जब जैक जैमा की मौत का कारण पूछता है तो बॉस बताता है कि उसे नहीं पता। इस सबसे जैक को साजिश की बू आती है। अब जैक को याद आता है कि हर दिन के जीवन मरण के चक्र में फंसने से पहले वो अपनी पत्नी से मिलने उसके ऑफिस गया था। जैमा एक भौतिक विज्ञानी है जो कि जैक का एक बाल चुपके से निकाल लेती है। जैमा जैक को कहती है कि वो उसे पहले की तरह ताकतवर और आत्मविश्वास से भरा देखना चाहती है। दरअसल जैक पहले स्पेशल फोर्सेस में था, लेकिन वहां से आने के बाद जैक पूरी तरह अय्याश बन गया, जिसकी वजह से जैमा अपने बेटे को लेकर अलग रहने चली गई। जैक को शक था कि उसकी इस हालत के पीछे उसकी पत्नी है। वो हर रोज उठता था, हर रोज किसी के हाथों मरता था। जैक इस सबसे परेशान हो गया था और अजीब बात यह थी कि उसे नहीं पता था कि वो लोग उसका शिकार क्यों कर रहे हैं। आज जैक 144वीं बार उठता है और किलर्स से बचने के लिए एक अंडरग्राउंड गेमिंग स्टेशन में जाता है। जैक को वहां अपना बेटा दिखाई देता है। जैक को पता था कि वो एक बहुत बुरा पिता है, लेकिन आज वो अपने बेटे से मिलने उसके पास जाता है। इसके बाद जैक जैसे ही वहां से बाहर निकलता है, उसे पता चलता है कि वो पहली बार 1247 के आगे आया है। अब जैक को समझ नहीं आ रहा था कि यह सब कैसे हुआ।
शायद ये सब अंडरग्राउंड गेमिंग स्टेशन में सिग्नल न होने की वजह से हुआ था। अब जैक को पता चल गया था कि उस पर ट्रैकिंग डिवाइस लगी हुई है। तभी वहां किलर्स आ जाते हैं। जैक अपने बेटे को लेकर वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन किलर्स उसे उसके बेटे के सामने मार देते हैं। अब जैक 146वीं बार उठता है। जैक अपने पहले कातिल से ट्रैकर के बारे में पूछता है, लेकिन उसे कुछ पता नहीं चलता। अब जैक बार में जाता है, जहां वो अपने दोस्त इवान से ट्रैकर को कहां फिट किया जा सकता है इस बारे में पूछता है। इवान सिक्योरिटी सिस्टम कंपनी में काम करता है। वो जैक को बताता है कि उसके दांत में ट्रैकर को आसानी से छुपाया जा सकता है। जैक को याद आता है कि पिछली रात वो एक खूबसूरत महिला से मिला था जिसने उसके दांतों में कुछ काम किया था। अब जैक शराब पीता है और प्लायर से एक एक करके अपने सारे दांत निकालता है। आखिरकार वो ट्रैकर को ढूंढ लेता है, लेकिन तभी दरवाजे पर किलर आता है और जैक को मार देता है। अगली सुबह जैक सबसे पहले अपना ट्रैकर वाला दांत निकाल लेता है और एक एक करके अपने सभी कातिलों को झांसा देता है। जैक अपने सभी कातिलों को एक जगह इकट्ठा करके बॉम्ब से मार देता है। अब जैक लैब में जाता है जहां उसकी बीवी काम करती थी। पहली बार जैक अपनी कार को सीधा दीवार से टकरा देता है और मारा जाता है। दूसरी बार जैक कार को दीवार के ऊपर से ले जाता है। गार्ड्स कार को चारों तरफ से घेर कर अंधाधुंध गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं, लेकिन जैक कार में नहीं था। जैक कार को रिमोट की मदद से ब्लास्ट कर देता है, जिसकी वजह से सारे गार्ड्स मारे जाते हैं। लेकिन तभी जैक के सर पर एक बंदूक तन जाती है और जैक मारा जाता है। इस तरह बार बार मरने के बाद आखिरकार जैक आखिरी कातिल को भी मार देता है, जो कि बिल्कुल उसी की तरह दिखता था। जैक किलर की ड्रेस पहनकर लिफ्ट में घुस जाता है, जहां गार्ड उसे कार्ड से लिफ्ट चालू करने के लिए कहता है, लेकिन जैक से लिफ्ट नहीं चलती और गार्ड उसे मार देता है। अगली बार जैक गार्ड के कुछ समझने से पहले ही उसे मार देता है, लेकिन जैसे ही वो लिफ्ट से निकलता है बहुत सारे गार्ड्स उसे घेर लेते हैं। ये देखकर जैक खुद को गोली मार देता है। गार्ड्स का कैप्टन कुछ समझ ही नहीं पाता। अगली बार जैक गार्ड की ड्रेस पहनकर आता है। अब उसे एक महिला तलवार के साथ दिखाई देती है। जैक उसका मजाक बनाते हुए कहता है कि अब जमाना बदल गया है, मेरी बंदूक का सामना तुम इस तलवार से कैसे करोगी? लेकिन महिला बिना कुछ बोले जैक पर हमला कर देती है। जैक की एक भी गोली उसे छू भी नहीं पाई थी और महिला जैक को आसानी से मार देती है। इसके बाद जैक एक से बढ़कर एक बंदूकें लेकर महिला से फाइट करने आता है, लेकिन महिला उसे 20 से भी ज्यादा बार मार गिराती है। अब जैक को पता चल गया था कि महिला को सिर्फ तलवार से ही हराया जा सकता है। अगले दिन जैक एक 12 बार की चैंपियन महिला से तलवारबाजी सीखने जाता है, लेकिन महिला कहती है कि उसके पास जैक को तलवारबाजी सिखाने के लिए सिर्फ एक दिन है।
अब जैक हर रोज एक मूव सीखता है। इस तरह कई पुनर्जीवनों के बाद जैक तलवारबाजी सीख लेता है। इस बार जैक कातिल से फाइट करने जाता है, लेकिन वो बंदूक की जगह तलवार को उठाता है। जैक इस बार आसानी से महिला को मात दे पा रहा था। यह देखकर महिला काफी गुस्सा हो जाती है और जैक पर पूरी ताकत से हमला करती है, लेकिन जैक उसे बहुत रोमांटिक अंदाज में मौत की नींद सुला देता है। तभी वहां बॉस आ जाता है, लेकिन जैक बॉस को आसानी से हरा देता है। जैक बॉस को उसके हर रोज मरने जीने की बात बताता है। इससे बॉस को पता चल जाता है कि यह सब जैमा का ही किया धरा है। उसी ने जैक के बाल को लैब की सबसे एडवांस मशीन में डाल दिया था, जिसकी वजह से जैक टाइम लूप में फंस गया है। दरअसल यह मशीन बॉस के लिए बनाई गई थी ताकि वो इसकी मदद से दुनिया पर राज कर सके, लेकिन जैमा की वजह से उसका प्लान फेल हो गया। बॉस कहता है कि तुम मुझे मारने यहां आए हो तो तुम्हारे बेटे को कौन बचाएगा? यह सुनकर जैक चौंक जाता है। उसने कभी नहीं सोचा था कि बॉस उसके बेटे को भी निशाना बना सकता है। जैक जल्दी से बॉस को खत्म करके अपने बेटे के पास जाता है, लेकिन उसे वहां सिर्फ अपने बेटे की लाश मिलती है। यह देखकर जैक टूट जाता है। तभी वहां बहुत सारा प्रकाश आ जाता है जो कि मशीन से ही निकल रहा था। जैक जानता था कि उसकी बीवी जैमा ही उस मशीन को रोक सकती है। अगली सुबह जैक आंख में आंसुओं के साथ उठता है। वो किलर्स को रोकने की कोशिश नहीं करता, वो किलर को हर रोज उसे मारने देता है। जैक अपने पछतावे में हर रोज मरता है, लेकिन एक दिन उसे अपनी बीवी की बात याद आती है कि उसने क्या कहा था। जैक किलर को मारता है और सीधे अपने बेटे के पास जाता है। वो अपने बेटे के साथ टाइम स्पेंड करता है। जैक उसकी हर पसंद नापसंद को जानता है और एक अच्छा पिता बनने की कोशिश करता है। इसी दौरान जैक का बेटा उसे बताता है कि उसकी मां ने उसे सुबह कॉल किया था। यह सुनकर जैक खुश हो जाता है क्योंकि वो अभी भी जैमा को बचा सकता है। यह सोचकर जैक फिर से लैब जाता है, जहां वो कैमरा में देता है कि उसके पास जैमा को बचाने के लिए 14 मिनट है। यह सोचकर जैक खुद को गोली मार देता है। अगली सुबह जैक उठता है और बिना वक्त गवाए हेलीकॉप्टर पर कूद जाता है। जैक पायलट से हेलीकॉप्टर को लैब की तरफ ले जाने के लिए कहता है। लैब में पहुंचकर जैक सही समय का इंतजार करता है। जैसे ही कातिल वहां आते हैं, जैक सभी को एक मशीन गन की मदद से एक साथ खत्म कर देता है। इसके बाद जैक जल्दी से लैब के अंदर जाता है, जहां बॉस जैमा को मारने वाला था, लेकिन जैक सही टाइम पर बॉस को मारकर जैमा को बचा लेता है। दोनों एक दूसरे के गले लगते हैं। जैमा जैक से पूछती है कि उसे यहां तक पहुंचने में कितने अटेम्प्ट्स लगे। जैक कहता है सिर्फ एक। हालांकि जैक ने अपनी बीवी को बचा लिया था, लेकिन वो मशीन को बंद नहीं कर सकता था। जैमा बताती है कि मशीन को बंद करने के लिए जैक को मशीन के अंदर जाना होगा, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम हो गई तो जैक हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। यह सुनकर भी जैक बिल्कुल नहीं घबराता। वो बुरे से बुरे का आदी हो चुका था। जैक इस दुनिया और अपने परिवार को बचा सकता था और वो इस मौके को गंवाना नहीं चाहता था। इसलिए जैक मशीन के अंदर चला जाता है और मूवी यही खत्म हो जाती है। तो आपको क्या लगता है मूवी की एंडिंग क्या होगी? आप अपने ओपिनियन कमेंट्स में बता सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।